नमस्कार दोस्तों, जग्गू टेक में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज का हमारा टॉपिक थोड़ा सा अलग है। आप किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में ऑनलाइन Appointment कैसे करेंगे, तो आज इसी के बारे में हम बताने वाले हैं। आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑनलाइन सबके घर में नेट है, आपको सिर्फ मोबाइल में नेट चाहिए और आधार कार्ड चाहिए। लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है, धक्का खाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ये भारत सरकार ये सुविधा दे रही है। आप लोगों के सामने जग्गू टेक दिख रहा है, उसके नीचे रेड कलर की बटन दिख रही है। प्लीज़ दोस्तों, उस रेड बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद आपके सामने एक बेल का आइकन आ जाएगा, आप उस बेल के आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलते हैं, हम गूगल ओपन करते हैं। गूगल को ओपन करने के बाद आप डालेंगे उसमें और आप थोड़ी सी केवल इस वीडियो को देख लेंगे, आपको पता चल जाएगा कैसे में अपनी बुकिंग कर सकते हैं। क्योंकि आज मैं इस वीडियो को इसलिए बना रहा हूँ कि आज के इस दौर में हर परिवार में कोई न कोई बीमार है, कोई वृद्ध है तो वो बीमार है, और उसको लेके दौड़ना और भीड़ में खड़े रहना और उस मरीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। इसीलिए आज मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है कि आप लोग कम से कम अपने घर में जो लोग मरीज़ हैं उनको ले जा कर के ईज़िली दिखा सकते हैं और डॉक्टर को दिखा करके डॉक्टर के अकॉर्डिंग दवा ले सकते हैं। आप लोग गूगल में सर्च करिए O R G dot G O V dot in, एक गवर्नमेंट की साइट है, जी ओ वी है, शॉर्ट में जी ओ वी बोलते हैं और फुल में गवर्नमेंट है। आप इसको ओपन करेंगे, देखिए यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो गई है। और यहाँ ओपन होने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा और यहाँ पे लिखा हुआ है येलो कलर में Book Appointment Now, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे, इसी पे देख लीजिए, और यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। आपका सबका आधार कार्ड होता ही है, आप यहाँ पे आधार कार्ड अपना डालेंगे और सबमिट करेंगे और यहाँ पे जो चेक बॉक्स है इसको क्लिक कर देंगे। इसको टिक करने के बाद आपके पास एक मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, वो मोबाइल नंबर जो आपके आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है। जब वो ओटीपी आप यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में डालेंगे तो आपको एक और मैसेज आएगा Appointment का। Appointment का एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है वो वो नंबर जा कर के आप उस सरकारी हॉस्पिटल में दिखाएंगे और वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपकी क्या प्रॉब्लम है। इसके बाद वहाँ से आपके को उस डॉक्टर के लिए आपको भेज दिया जाएगा। और दोस्तों, अगर किसी के पास आधार कार्ड नंबर अभी नहीं है तो नीचे आप आ जाइए और यहाँ पे लिखा हुआ है डू नॉट हैव आधार, तो क्लिक हियर यहाँ पे करेंगे। क्लिक हियर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालना होगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है please enter your mobile number. यहाँ पे आप टेन डिजिट का अपना नंबर डालेंगे, सेम सबमिट करेंगे, उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप नेक्स्ट स्टेप में डालेंगे। इसके बाद एक और मैसेज जाएगा हॉस्पिटल की तरफ से एक्नॉलेजमेंट नंबर, और आप उस एक्नॉलेजमेंट नंबर को दिखा करके आप किसी भी डॉक्टर को जो रोग हो आपका अपने अपने रोग के अकॉर्डिंग अपने डॉक्टर को दिखा करके इज़िली दिखा सकते हैं। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ गई होगी। और प्लीज़ मेरे वीडियो को बिना लाइक किए कमेंट किए मत जाइएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी जो हम आज आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। दोस्तों, आप लोग आप लोगों को कैसी ये वीडियो लगी एक बार कमेंट ज़रूर करिएगा, और कोई भी अगर डाउट होता है आप वीडियो में कमेंट करिए और हम उसका रिप्लाई करेंगे। आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने के लिए ये चैनल बैठा हुआ है Jaggu tech. Thanks for watching.